नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और Kurukshetra University के स्टूडेंट के लिए कुछ नई जानकारियाँ, नई अपडेट लेकर आया हूं, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और जैसा कि आप सभी को पता है कि आज से Kurukshetra University के डिस्टेंस एजुकेशन के फाइनल ईयर के software से एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उन सभी स्टूडेंट को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और अपना एग्ज़ाम बहुत ही सावधानी से दीजिएगा। मैंने आप सभी को सारी बातें बता रखी हैं कि किन किन बातों का ध्यान में रखना है। और आज की software exam को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके मन में भी संशय बना हुआ है, चाहे वो बीएड के स्टूडेंट हो रेगुलर या फिर पास आउट स्टूडेंट हो रिपेयर के, और उसके बाद रेगुलर के कोई भी स्टूडेंट हो, बीटेक के स्टूडेंट हो, उनके मन में भी संशय है कि क्या हमारे एग्ज़ाम भी software से होंगे या नहीं। और आज बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। और इसके साथ ही आपको software exam में कहां कहां दिक्कत आ सकती है जो भी software से एग्ज़ाम देंगे, और इसके साथ जो कितने जीबी जो डाटा है वो भी स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि कितने जीबी डाटा हमारा चाहिए होगा। तो ये सभी क्वेश्चन के जवाब इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ, तो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये है आज की अपडेट जिसमें बताया गया है कि हाईटेक software से Kurukshetra University सिर्फ डिस्टेंस प्राइवेट एडिशनल इंप्रूवमेंट के एग्ज़ाम है जो वो करवाएगी, और जो बाकी रेगुलर और पास आउट रिपेयर के स्टूडेंट हैं उनके जो एग्ज़ाम हैं इस परीक्षाओं से बाहर रखे गए हैं, software से बाहर रखे गए हैं। ठीक है, तो आपको रेगुलर स्टूडेंट है जो बार-बार कमेंट करते थे उनको जो है घबराने की ज़रूरत नहीं है। रेगुलर स्टूडेंट बार-बार कमेंट करते थे कि हमारे एग्ज़ाम भी क्या software से होंगे, और यहाँ पे डिटेल से बताया है कि परीक्षा में नकल रोकने के लिए Kurukshetra University ने एक करोड़ का जो software है वो खरीदा, आप सभी को पता है। और software से परीक्षा में जो है नकल रुकेगी या विद्यार्थियों को परेशानी बढ़ेगी, यह software के प्रयोग होने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि आज से एग्ज़ाम होने वाले हैं और इसके बाद हमने जो है पहले कभी भी इसको प्रयोग नहीं किया, आप सभी को पता है, ना रेगुलर स्टूडेंट के लिए ना डिस्टेंस के लिए। और इस सत्र में जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके एग्ज़ाम में software यूज़ नहीं होगा, एक बार ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि रेगुलर स्टूडेंट के जो एग्ज़ाम है वो कॉलेजों के थ्रू करवाए जा रहे हैं और कॉलेज में उन पे जो है गूगल मीट के जरिए आप पे नज़र रखी जाती है, इसलिए आपके software से एग्ज़ाम नहीं होंगे। 16 जुलाई से पीजी के जो एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं, जबकि 22 जुलाई से डिस्टेंस एडिशनल इम्प्रूवमेंट के एग्ज़ाम होने वाले हैं। इन सभी परीक्षाओं में नकल को रोकने के लिए software का प्रयोग किया जाएगा। रेगुलर छात्र की परीक्षाएं इसमें जो है उनको यूज़ नहीं किया जाएगा। इसे लेकर सवाल उठ रहे थे क्योंकि नकल तो दूरवर्ती के साथ-साथ रेगुलर स्टूडेंट भी कर सकते हैं। और दूसरे रेगुलर में ऑनलाइन परीक्षाओं में गूगल मीट से जो है नज़र रखी जाएगी। अब यह भी सवाल उठ रहा है कि रेगुलर परीक्षाओं में गूगल मीट से नज़र रखी जा सकती है तो दूरवर्ती में भी यह संभव था।
ठीक है, ये डिस्टेंस एजुकेशन वाले स्टूडेंट बोल रहे हैं। और किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है यहाँ पे देख लीजिए। इंटरनेट डिस्कनेक्ट होने पर हो सकती है कार्रवाई। अगर आपका डिस्कनेक्ट हो जाता है इंटरनेट एग्जाम के दौरान तो आप पे जो है कार्रवाई हो सकती है। और वेब कैमरे से आपको सामने रहना है वेब कैमरे के, और उसके साथ ही उत्तर पुस्तिका लिखते समय आप पूरे उसमें दिखने चाहिए। Kurukshetra University प्रशासन ने पहले कह दिया था कि आपका मोबाइल, लैपटॉप और उसकी बैटरी जो है इसके लिए स्टूडेंट खुद जिम्मेदार होगा। अगर परीक्षा के दौरान कोई भी समस्या आती है तो स्टूडेंट का जो है उस पर स्टूडेंट पे umc की कार्रवाई की जा सकती है। और परीक्षा के दौरान अगर आप पे मोबाइल आता है, किसी का फ़ोन आता है, तो इसके लिए भी आप पे कार्रवाई की जा सकती है। और तीन घंटे तक विद्यार्थी अपनी सीट से नहीं उठ सकता। उसके बाद एक घंटा जो दिया जाएगा वो आपके Pdf बनाने के लिए होगा, ठीक है। उस टाइम आप जो है अपनी Pdf बना सकते हैं। और अगर गांव के स्टूडेंट हैं उनको भी भारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। और यहाँ पे देख लीजिए जो एक्सपर्ट हैं इंटरनेट के, उन्होंने बोला है कि तीन चार घंटे की वीडियो कॉल के लिए औसतन जो है बारह जी बी डाटा लगता है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इतना डाटा जो है आपके पास नहीं होगा और इतना ज़रूरी भी नहीं है। आपका जो डाटा है कम से कम दो या तीन जी बी ये चल जाएगा आपके एक एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि आप फर्स्ट एग्ज़ाम दे के देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि कितने जी बी डाटा लगता है, कहाँ कहाँ पे दिक्कत आती है। और आपके जो software से एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके बारे में भी मैंने बता दिया है और कितने जी बी डाटा लगेगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करना। धन्यवाद, जय हिंद।